चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको नए वीडियो की सूचनाएं मिलती रहें। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। हम आज की पंचांग से शुरुआत करते हैं। आज है 3 नवंबर 2024, दिन रविवार। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि रात आठ बजकर दो मिनट तक रहेगी, जिसके बाद तृतीय तिथि प्रारंभ हो जाएगी। विशाखा नामक नक्षत्र सुबह पांच बजकर पांच मिनट तक रहेगा। इसके बाद अनुराधा नक्षत्र का आगमन होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर दो मिनट से लेकर दस बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर उनचालीस मिनट से बारह बजकर तीस मिनट तक होगा। आज चंद्रमा तुला राशि में रात्रि ग्यारह बजकर दो मिनट तक रहेगा। इसके बाद वह वृश्चिक राशि में प्रवेश करेगा। आज सूर्य भी तुला राशि में स्थित रहेंगे। 3 नवंबर 2024, दिन रविवार। आज आपको एक रास्ता पसंद नहीं आएगा, लेकिन आप अनुभव करेंगे कि आप काफी खुश और उत्साहित हैं। अपनी दिनचर्या में बदलाव लाते हुए फिटनेस के बजाय किसी मनोरंजक गतिविधि में शामिल हो सकते हैं। आपके नए विचार वरिष्ठ अधिकारियों को प्रभावित करेंगे, जिससे ऑफिस में आपकी नई पहचान बनेगी। कुल मिलाकर दिन हल्का फुल्का गुजरेगा और काम कम रहेगा। आप सकारात्मकता का स्रोत बने रहेंगे। हालांकि घरेलू मामलों में आपको धन और मानसिक शांति की आवश्यकता महसूस हो सकती है। जो सही नहीं है उसे ठीक करें। नौनीकरण के लिए अनुसंधान की योजनाएं बनाएं। धार्मिक संघर्ष घर पर या माता-पिता के साथ बातचीत का एक मुद्दा हो सकता है। अपने दिल की बात करें। खुशियां आपके पास आ रही हैं और अब आप कई गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। नए संबंधों के बनने का योग है। जीवन को नए सिरे से देखें और जल्द ही आप अपने जीवन में बदलाव पाएंगे। जितना कठिन और अच्छे से आप काम करेंगे, उतने ही भाग्यशाली आप होंगे। किसी समस्या को सुलझाने में वरिष्ठ लोगों का मार्गदर्शन लेना आपके लिए सहायक रहेगा। सामाजिक या धार्मिक गतिविधियों में आपका योगदान सराहनीय रहेगा। संतान से संबंधित चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से बड़ी चिंता दूर हो जाएगी। परिवार में किसी समस्या को सुलझाने में थोड़ी कठिनाई हो सकती है, लेकिन आप सही मार्ग का चुनाव कर पाएंगे। आपके निर्णय में हर एक व्यक्ति का समर्थन मिलने से कठिन बातों को लागू करना और उन पर काम करना आसान होगा। हालांकि काम में दुविधा उत्पन्न हो सकती है।
जब तक विचारों में स्पष्टता नहीं आती तब तक काम से संबंधित किसी भी बात को आगे बढ़ाने की कोशिश न करें। हर विषय पर गहराई से विचार करते हुए निर्णय लेना आवश्यक होगा। नई जगह ट्रांसफर होने की भी संभावना है। रिलेशनशिप से संबंधित चिंताएं भी रहेंगी, लेकिन कठिन समय में पार्टनर से अपेक्षित लाभ भी मिलेगा। आज का दिन आनंददायक रहेगा और आपके घर में धर्म, कर्म और उत्सव का माहौल बना रहेगा। आप आज आनंददायक समय बिताएंगे। साथ ही घर में मित्रों और मेहमानों का आगमन होगा। रुचिकर भोजन का आनंद लेंगे। बिजनेस में अच्छी कमाई होगी और आपको आज उपहार भी मिलेगा। माता पिता से आशीर्वाद और सहयोग प्राप्त होगा और आज आपको संतान की ओर से कोई सुखद समाचार सुनने को मिल सकता है। आज का दिन आपके लिए कुछ उलझन भरा रहेगा, लेकिन आपको किसी सरकारी योजनाओं का पूरा लाभ मिलेगा। आपकी संतान को नई नौकरी मिलने की संभावना है। जो कार्य आपको पूरा करने में समस्या आ रही थी वह भी संभवतः पूरा हो जाएगा। आपकी कुछ गलतियां परिवार के सदस्यों के सामने आ सकती हैं, जिसके लिए आपको उनसे माफी मांगनी पड़ेगी। कार्यक्षेत्र में कोई आपकी छवि को खराब करने की कोशिश कर सकता है, इसलिए आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। आप कहीं घूमने फिरने की योजना बना सकते हैं, लेकिन सावधान रहें और अपने महत्वपूर्ण दस्तावेजों का ध्यान रखें। यदि किसी प्रकार के ऋण लेने की योजना बन रही है तो उसे स्थगित रखना बेहतर होगा। किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा न करें, क्योंकि आपके कुछ करीबी लोग परेशानी का कारण बन सकते हैं। अब लव लाइफ पर बात करते हैं। बाहरी लोगों को अपने घर परिवार में हस्तक्षेप न करने दें, इससे व्यवस्था सही बनी रहेगी। प्रेम संबंधों में भावनात्मक दूरियां भी उत्पन्न हो सकती हैं। जो लोग जीवन साथी की तलाश में हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है। आज आप किसी को आकर्षित कर सकते हैं। मित्रों के साथ मिलें और उनके साथ बाहर जाएं। जो लोग पहले से ही रिश्ते में हैं वे भी अपने रिश्ते में चिंगारी का अनुभव करेंगे। आपकी एक राह खुलने वाली है। आप अपने साथी के साथ कुछ नया करने की कोशिश कर सकती हैं। यदि आप एक घरेलू व्यक्ति हैं तो अपने साथी के साथ बाहर जाकर आनंददायक समय बिता सकते हैं। घरेलू मामलों में आज आप व्यस्त रहेंगे, जिससे आपको अपने साथी के लिए समय नहीं मिलेगा, लेकिन आप कॉल करके या मैसेज के जरिए अपनी भावनाएं व्यक्त कर सकते हैं। वाहन खरीदने के लिए आज का दिन शुभ है। एक नया रिश्ता शुरू में सुखद लग सकता है, लेकिन बाद में यह एक क्षणिक खुशी से ज्यादा कुछ नहीं रहेगा। आज आपको कुछ शानदार उपहार मिल सकते हैं, इसीलिए तैयार रहें, क्योंकि किस्मत पूरी तरह से आपके साथ है।
अपने साथी को रिझाने का कोई भी मौका आज न छोड़ें। लोगों पर विश्वास करना सीखें। करियर की बात करें तो आज आप भावुक महसूस कर सकते हैं। ऐसे में अपनी केयरटेकर या मां जैसे किसी महिला के साथ समय बिताएं। मिट्टी, पानी, इमारतों या पाइपलाइन से संबंधित असाइनमेंट आपके करियर को नई दिशा प्रदान कर सकते हैं। आज उन चीजों पर अधिक ध्यान दें जिन्हें आप लंबे समय से नजरअंदाज कर रहे हैं। आने वाले दिनों में नए और रोचक रिश्तों की संभावना है। अपने जीवन जीने के नजरिए में बदलाव लाएं। इससे आपके भाग्य में परिवर्तन आएगा। भय का सामना करने से नए रास्ते खुलेंगे। आज आपकी जिम्मेदारी से बचने की प्रवृत्ति स्वाभाविक रूप से रहेगी, लेकिन यह स्थिति आपके वरिष्ठ अधिकारियों के साथ आपकी समस्याओं को बढ़ा सकती है। आपकी आलसी आदत के कारण आप किसी भी वास्तविक इच्छा से प्रेरित होकर अधिक काम करने से बच रहे हैं। यह समय अधिक जिम्मेदारी लेने या अपने कार्य में और रुचि दिखाने का है। कड़ी मेहनत और ईमानदारी से किए गए प्रयास आज आपको सफलता और पुरस्कार दिला सकते हैं। इस समय व्यावसायिक गतिविधियां कुछ धीमी रह सकती हैं और कोई डील भी रुक सकती है। व्यवस्था स्थापित करने में काफी मेहनत की आवश्यकता है। नौकरी पेशा लोगों को कोई लक्ष्य हासिल करने में अधिकारियों से सहायता मिलेगी। सेहत की बात करें तो आपसे जितनी तेज गति से काम करने की उम्मीद की जाए, आप आराम से सभी काम पूरे कर पाएंगी। हालांकि यह भी आपको मानना होगा कि यदि आपका मन अच्छा रहेगा तो आप समस्याओं को और भी बेहतर तरीके से सुलझा सकेंगी। इससे आपको नए उत्साह की अनुभूति होगी। आपको ठंड या इसी तरह की किसी अन्य परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। जो चीजें कम समय तक रहने पर भी तकलीफ दे सकती हैं, उनका ध्यान रखें। यह सुनिश्चित करें कि आप क्या छू रहे हैं और क्या खा रहे हैं और अपने हाथों को कई बार धो लें। व्यक्तिगत वित्त पर ध्यान देने से आपके खर्चों का सही प्रबंधन होगा और भविष्य के लिए सुरक्षा सुनिश्चित होगी। आपकी राशि के अनुसार निवेश के नए अवसर लाभदायक साबित हो सकते हैं, इसलिए समझदारी से निवेश पर विचार करें। क्रेडिट कार्ड का सही इस्तेमाल आज आपके लिए फायदेमंद रहेगा। यदि आप रियल एस्टेट में निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन शुभ है। विशेष रूप से संपत्ति में निवेश के लिए यह समय अनुकूल है। ऑनलाइन ट्रेडिंग में हाथ आजमाने के लिए भी आज का दिन अच्छा है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले पूरी जानकारी जुटाना जरूरी है। अगर आप क्रिप्टो करेंसी में निवेश करने की सोच रहे हैं तो सतर्क रहें। आपकी राशि के अनुसार इसमें लाभ के अवसर बन सकते हैं। बीमा पॉलिसी में निवेश करना आज आपके भविष्य के लिए एक सुरक्षित कदम हो सकता है।
टेक्नोलॉजी रिव्यू को समझना आपके लिए लाभकारी साबित हो सकता है, क्योंकि यह आपके ज्ञान को बढ़ाएगा। यदि आप सास बिजनेस में हैं या इससे जुड़े हुए हैं तो आज का दिन नए अवसरों के लिए अनुकूल रहेगा। ई कॉमर्स रणनीति पर काम करने से आपके लिए लाभ के रास्ते खुल सकते हैं। लग्जरी ट्रैवल की योजना बनाना और भविष्य की यात्राओं के लिए बचत करना आज के दिन आपकी राशि के लिए सुखद अनुभव ला सकता है। डिजिटल मार्केटिंग में अवसरों का लाभ उठाना भी आज आपके लिए फायदेमंद रहेगा। एफिलिएट मार्केटिंग में निवेश करना आज के दिन आपके लिए अच्छा है और धन लाभ के संकेत दे रहा है। वेबसाइट होस्टिंग सेवाओं में निवेश करना आपकी राशि के लिए एक सकारात्मक निर्णय साबित होगा। फिटनेस और स्वास्थ्य से जुड़े उत्पादों पर ध्यान देने से आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा और जीवन में नई ऊर्जा का संचार होगा। होम इंप्रूवमेंट पर ध्यान देकर अपने घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए आज का दिन अनुकूल है। गैजेट्स से जुड़ी जानकारी और रिव्यू का ध्यानपूर्वक अध्ययन करने से आपको समझदारी से खरीदारी करने में मदद मिलेगी। ऑनलाइन पैसे कमाने के नए तरीकों की खोज और उन पर ध्यान देने से आपके लिए आगे के रास्ते खुल सकते हैं। छोटे व्यवसाय में निवेश करना आज के दिन आपके लिए शुभ परिणाम दे सकता है। यदि आप नई कार खरीदने का सोच रहे हैं तो उसके रिव्यू और जानकारी का विश्लेषण करना आपको सही निर्णय लेने में मदद करेगा। आज का उपाय यह है कि सूर्योदय के समय तांबे के लोटे में साफ जल लेकर उसमें लाल फूल डालें और सूर्य को अर्घ्य दें। इससे सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है और जीवन में उत्साह तथा ऊर्जा में वृद्धि होती है। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें और आपका दिन शुभ हो।